Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग डिस्कस करेंगे Vision Ias के Current AffairsS जो कि हमारी अगस्त मंथ की है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने कल्चर लेक्चर के साथ, जिसमें कि हमारी सिर्फ एक टॉपिक है और ये है लिंगराज टेम्पल। तो स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं लिंगराज टेम्पल के साथ, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। या आप थ्री फोर जितनी भी स्टार मार्क लगाना चाहो लगा सकते हो, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक टेम्पल से क्वेश्चंस आपको हमेशा देखने को मिलते हैं UPSC में, तो इसलिए जो भी टेम्पल न्यूज़ में रहे बेस्ट वे है कि आप उसको कवर करो एकदम वर्ड टू वर्ड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा रिसेंटली ये अनाउंस किया गया है कि फेस लिफ्ट किया जाएगा एलेवेंथ सेंचुरी के लिंगराज टेम्पल को, जो कि pre three fifty years structure status था। It means कि आज की डेट में इस टेम्पल की जो स्टेटस है वो कहीं ना कहीं डाउन हो गई है और तीन सौ पचास साल पहले जो इस टेम्पल का स्ट्रक्चर था और जो स्टेटस था उस तरीके से वापस से इसको फिर से फेस लिफ्ट करना है, वापस से इसको सही करना है। तो लिंगराज टेम्पल के बारे में अगर देखें तो इलेवेंथ सेंचुरी में इसको बनाया गया था और किस राजा के द्वारा, तो जताची, जचाती केशारी जो कि सोमावंशी डायनेस्टी के थे, और बाद में जो है इसको ऐड किया गया गंगा डायनेस्टी रूलर्स के द्वारा, तो इसलिए इसमें कुछ एडिशन भी किए गए थे। तो दोनों डायनेस्टी याद रखना है। यहाँ पे आपका टावर है जो कि टावर की हाइट वन एटी फीट है और यहाँ पे कल्मिनेशन देखने को मिलता है टेम्पल आर्किटेक्चर का जो कि भुवनेश्वर में है, और साथ ही साथ यहाँ पे Kalinga school of temple architecture का भी। ये जो टेम्पल है ये आपके चार मेन हॉल है यहाँ पे। एक है गर्भगृह जो कि हम लोग सैंक्टम सैंक्टोरम कहते हैं, एक ही याचना मंडप जो कि hall for the player prayers है, प्रेयर्स यहाँ पे किया जाता है इस हॉल में, और साथ ही है नृत्य मंडप जो कि डांस और म्यूजिक हॉल है, और भोग मंडप it means कि जहाँ पे डिवोटीज़ जो है वो प्रसाद वगैरह लगाते हैं। तो ये चार मेन हॉल है इस टेम्पल के अंदर, ध्यान रखना है। नेक्स्ट यहाँ पे लिंगराज की बात करें तो यहाँ पे इनको रेफर किया जाता है स्वयंभू यानी कि सेल्फ ओरिजिनेटिंग शिवलिंग, और शिवलिंग जिसको कि हरिहर कहा जाता है। ये सिग्निफाइज करते हैं syncretization of Shaivism and Vaishnavism sect in Orissa. तो यहाँ पे जो लिंगराज टेम्पल है उसमें आपको दोनों देखने को मिलेंगे, कौन कौन से सेक्ट्स है यहाँ पे, तो श-, ये शैविज्म और वैष्णविज्म ये दोनों सेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। कुछ अदर अट्रैक्शन ऑफ टेम्पल देखें तो यहाँ पे बिंदु सागर लेक है, तो it is again very important Bindu Sagar lake जो कि north side, north side of temple है। शिवरात्रि फेस्टिवल जो है एक मेजर फेस्टिवल है जो कि सेलिब्रेट किया जाता है इस टेम्पल में, तो ये भी अभी न्यूज़ में था और शिवरात्रि अभी भी पार हुआ है, तो इसलिए इसके बारे में भी ध्यान रखना है। ये जो टेम्पल है इस, ये सारे नॉन हिंदू के लिए आपका ओपन नहीं है, but there is a viewing platform जो कि वॉल ऑफ वॉल के पीछे एक व्यू, व्यू देखने का एक प्लेटफॉर्म है जिसमें कि गुड व्यू दिखता है। मेन इंटीरियर एक्सटीरियर का जो है ना, यानी कि जो बाहरी रूप है मेन एक्सटीरियर, उसका बहुत अच्छा व्यू दिख जाता है। तो ओरिजिनली ये इरेक्ट किया गया था for a visit by viceroy Lord Curzon. तो यहाँ पे जो भी वर्ड टू वर्ड यहाँ पे इंपॉर्टेंट है ये आपको याद रखना है। एंड the most important कि Kalinga school of temple architecture के बारे में समझते हैं। कलिंगा आर्किटेक्चर स्टाइल एक सब स्टाइल है नगारा आर्किटेक्चर का। नॉर्थ में जो टेम्पल बनी होती है उनकी स्ट्रक्चर नगारा आर्किटेक्चर में होती है, और जो साउथ की टेम्पल होती है वो आपका ड्राविडा आर्किटेक्चर की होती है, ठीक है। ये एंशियंट जो कलिंगा रीजन था, जो कि आज के डेट में आपको उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, नदर्न आंध्र प्रदेश में देखने को मिलता है, वहाँ पे ये पाया जाता है। इसमें शिखारा यानी कि आपका ड्यूअल होता है उड़ीसा में, ये ऑलमोस्ट वर्टिकल है before curving near the top, जो इस तरीके से आपका टेंपल में टॉप कर्व देखने को मिलता है। इसके ऊपर जो इस तरीके की लंबी आपकी छड़ होती है उसे हम लोग शिखारा कहते हैं। इसमें आपके कलश वगैरह भी बैठाए जाते हैं। तो शिखारा है जो कि यहाँ पे मंडप से इसको प्रिसीड किया गया है, जिसको कि जगमोहन कहा जाता है या फिर डांस पेविलियन भी है। और ये स्टाइल में आप देखो कि three distinct type of temple होते हैं, जैसे रेखा डोला है, पिड्डा डोला है और खाखर डोला है। रेखा डोला और खाखर डोला की बात करूं तो यहाँ पे आपका सैंक्टम सैंक्टोरम है। वहीं अगर पिड्डा डोला की बात करूं तो यहाँ पे डांसिंग और ऑफरिंग हॉल है। इट मीन्स कि यहाँ पे चार तरीके का जो हॉल था, इसमें से आप देखो कि रेखा और खाखर डोला जो है ये आपका गर्भ गर्भगृह है, और पिड्डा डोला की बात करूँ तो यहाँ पे डांसिंग है यानी कि नृत्य मंडप है। ओके, एग्जाम्पल अगर कलिंगा आर्किटेक्चर का देखें तो एक तो लिंगराज टेम्पल हो गया, उसके अलावा रज रानी टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है पुरी की। तो ये दोनों टेम्पल याद रखना, ये किसके अंदर आता है, कलिंगा आर्किटेक्चर के अंदर। So this is all about Lingaraj temple. तो मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। Thank you.